हाय फ्रेंड्स, मैं कुंदन कुमार, हमारे चैनल K K Earning Tricks में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए फिर से मैं एक न्यू video लेकर के आज का फ्रेंड्स, जैसे कि इस video के थंबनेल पर आपने देख लिया फ्रेंड्स कि आज का जो हमारा video रहेगा IYDA payment bank CSP centre का फिर से एक न्यू video लेकर के आज का फ्रेंड्स। जैसे कि इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि IYDA payment bank में जो वोटर सर्विस कैसे आप active एक्टिवेट कर पाएंगे और साथ ही में New Voter kaise Apply कर पाएंगे और डाउनलोड कर पाएंगे। तो Full Process हम स्टेप बाय स्टेप इस video में जानेंगे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो video को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल K K Earning Tricks को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ ही बगल के बेल आइकन घंटे को दबा दें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट video का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए हम लोग सबसे पहले IYDA payment bank applications को ओपन करते हैं और बात करते हैं इसमें क्या-क्या सर्विसेज है और क्या-क्या कैसे कैसे यूज करना है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स कि अगर आप इसकी रिटेलर आईडी या Distributer I'd ले रखे हैं तो अच्छी बात है, और अगर नहीं ले रखे हैं, अगर लेना चाहते हैं तो आपको video के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा online store K K Earning Tricks का वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहां पर आपको विजिट कर लेना है। तो कैसे परचेज करना है वो हम आपको आगे बताएंगे। उससे पहले आप लोग को बता देना चाहता हूं कि जो IYDA payment bank है वो पाँच छः दिन पहले इसमें अपडेट आया गया है, तो वो सारे सर्विस चेंज की गई है। तो अपडेट्स का video, अपडेट्स का डिटेल्स video आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और साथ ही में सबसे पहले आपको जाकर के प्ले स्टोर से एप्लीकेशंस को अपडेट कर लेना है। एप्लीकेशंस को अपडेट करेंगे, उसके बाद आप ओपन करेंगे, उसके बाद हम लोग इसमें जानेंगे कि इसमें उसके बाद हम लोग जानेंगे कि इसमें जो हमारा वोटर सर्विस पोर्टल है उसमें रजिस्ट्रेशन हम लोग कैसे कर पाएंगे और कैसे अप्लाई कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको जाकर के अपडेट्स का video, video के डिस्क्रिप्शन से जाकर के देख लेना है कि क्या-क्या अपडेट्स आया हुआ है। तो पहले IYDA payment bank का कुछ अलग इंटरफेस हुआ करता था। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इसकी रजिस्ट्रेशन के बारे में। तो उससे पहले हम लोग थोड़ा जान लेते हैं आईडी के इंट्रोडक्शन के बारे में कि आईडी आपको कैसे मिलेगा, क्योंकि आईडी लेने का हमारा चैनल का प्रोसेस चेंज हो चुका है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये K K Earning Tricks dot online हमारा वेबसाइट का नाम है। इस वेबसाइट का लिंक आपको हमारे video के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, या तो क्रोम पर जाकर के K K Earning Tricks dot online आप सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको IYDA payment bank search कर लेना है। जैसे आप IYDA payment यहाँ पर सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको सर्च बार पे मिल जाएगा रिटेलर, Distributer, सुपर Distributer, तीनों जो भी लेना चाहते हैं ले सकते हैं। और हमारे वेबसाइट पर बहुत सारी कंपनी की आईडी स्टॉक में है, जो भी आईडी आप चाहें ले भी सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आईडी लेने का प्रोसेस तो आप लोगों को पता ही चल गया। और साथ ही में आपको वहाँ पर WhatsApp नंबर दे दिया जाएगा हेल्पलाइन के लिए, अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है इस वेबसाइट में तो उस WhatsApp नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं आप। तो चलिए अब हम लोग सारी चीज़ प्रोसेस को आईडी लेने का प्रोसेस जान चुके हैं और अपडेट्स के बारे में भी जान चुके हैं। तो आप लोग को बता देते हैं कि ओपन कर चुके हैं। उसके बाद आधार पोर्टल, तो आप लोगों का आधार पोर्टल का video, मेरा जो पिछला video था वो आधार पोर्टल के बारे में था। तो आधार पोर्टल का भी video अगर आप देखना चाहते हैं तो video के डिस्क्रिप्शन में आधार पोर्टल के नाम से भी आधार पोर्टल का video आपको मिल जाएगा। तो हम लोग आज बात करेंगे वोटर पोर्टल के बारे में। तो वोटर पोर्टल पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो ये लोड इस प्रकार से कुछ इंटरफेस आएगा। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर क्रिएट अकाउंट के बारे में बात करेंगे कि आपको अपना अकाउंट बनाना कैसे है, एक्टिवेट कैसे करना है। तो चलिए हम लोग अपना अकाउंट क्रिएट करना सीखते हैं।
तो हमारा जो आधार पोर्टल था फ्रेंड्स वो हमने रजिस्ट्रेशन कर लिया है। तो मैं आपको स्क्रीनशॉट के माध्यम से बता देना चाहता हूं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहां पर जैसे आप क्रिएट वाले अकाउंट, क्रिएट एन अकाउंट पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आपको आएगा। इसमें यहाँ पर आपको मेल आईडी या तो मोबाइल नंबर जो भी चाहे आप डाल करके यहाँ पर कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये मोबाइल नंबर डालने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जैसे आप डालेंगे आपकी मेल आईडी पर ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको डाल देना है फ्रेंड्स। जैसे यहाँ पर मेल आईडी डालने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके मेल आईडी पर उस कुछ इस प्रकार से एक लिंक आ जाएगा। इस लिंक पर क्लिक करके आपको अपने मेल आईडी में वोटर पोर्टल के नाम से एक लिंक आएगा। इस लिंक पर क्लिक करके आपको अपना पासवर्ड इस प्रकार से जाकर के क्रोम ब्राउजर में सेट कर लेना है आपको अपना पासवर्ड। जैसे आप अपना पासवर्ड सेट कर लेते हैं फ्रेंड्स तो welcome to इस प्रकार से आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। उसके बाद I agree पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर आप अपने वेबसाइट अपने आपको एप्लीकेशन में आ जाना है। जैसे वोटर पोर्टल लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। तो आपको टर्म एंड कंडीशन बॉक्स पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे एक welcome का बटन आपको शो हो जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। उस welcome button पे जैसे आप क्लिक कर देंगे फ्रेंड्स तो आपका साइन अप हो जाएगा सक्सेसफुली आपका आईडी। तो मैं आपको आईडी लॉगिन करके अब आप लोगों को दिखाता हूं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स मैं अपना आईडी पासवर्ड यहाँ डाल चुका हूँ। उसके बाद कैप्चर आपको डाल लेना है। उसके बाद आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन पे जैसे क्लिक कर देंगे फ्रेंड्स तो आपका हो जाएगा वोटर पोर्टल कुछ इस प्रकार से लॉगिन। तो देख सकते हैं यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन, आधार, ये वोटर करेक्शन आप लोगों को मिल जाएगा। उसके बाद बहुत सारी यहाँ पर आपको मिल जाएगी फैसिलिटीज़। तो अगर आप चाहते हैं कि फ्रेंड्स कि मैं आप लोग को बताऊँ कि इसमें voter ID card new registration कैसे करेंगे और वोटर कार्ड में कोई सुधार कैसे करेंगे और वोटर कार्ड डाउनलोड कैसे करेंगे और इसका मैं कोई भी जैसे कि न्यू वोटर कार्ड कहीं से भी अप्लाई किया है तो उसका ईपिक नंबर कैसे निकालेंगे, ये सारा चीज़ अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको video के माध्यम से बताऊं तो आप video के नीचे जा करके कमेंट कीजिए। नेक्स्ट video में आपको बताऊंगा, क्योंकि ये video काफ़ी लंबा हो चुका है। तो अगर आप चाहते हैं कि वो सारा डिटेल्स आप लोग को मैं बताऊं तो आप लोग कमेंट्स कीजिए और video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मैं आप लोगों को एक न्यू फ्रेश video बना करके दूंगा जिसमें आप लोगों को बताऊंगा कि न्यू वोटर कार्ड कैसे अप्लाई कर पाते हैं और न्यू जो आधार है बना हुआ उसका कैसे उसका करते हैं, एडिटिंग करके आप कैसे चेंजिंग कर पाएंगे और डाउनलोडिंग। तो पूरा प्रोसेस हम आपको नेक्स्ट video में बताएंगे। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए तभी मैं वो video बनाऊंगा, नहीं तो फिर क्यों वो video बनाऊं। तो thank you for watching this video friends, मिलते हैं।